हेलो दोस्तों welcome back to EarthMom dehradun and आप सभी को बिलेटेड हैप्पी दिवाली। सो दोस्तों, आप में से कितने लोगों के साथ अक्सर ऐसा होता है कि दिवाली की थकान हमेशा दिवाली के अगले दिन आपको फील भी होती है और आपको लगता है कि आज तो बस हमें कोई बेड से उठाए भी ना। हालाँकि इतने दिन से दिवाली शुरू होने से पहले ही पाँच छः दिन से अधिकतर इंडियन फैमिलीज़ काम में जुट जाती है, घरों की डेकोरेशन, साफ़ सफाई और उसके बाद जैसे ही दिवाली का त्यौहार ओवर होता है उसके बाद जो थकान होती है, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या आप लोगों ने भी वो टायर्डनेस फील की है। Because आज सुबह जब मैं बेड से उठी, मेरा लिटरली मन नहीं किया कि मैं बेड से उठ जाऊँ। प्लस मुझे कोल्ड भी इतना हो रहा था, इसीलिए मैंने फेस वीडियो शूट नहीं की। तो आप आज पॉडकास्ट फॉर्म में ही रिएक्शन सुनना और शाम तक अगर मेरे को बेटर फील हुआ तो मैं शाम को आप लोगों के लिए एक फेस वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। सो चलिए without further delay let's get start the video. So दोस्तों, आखिरकार डब्बा को अपनी एनिवर्सरी का सबसे बड़ा सबसे बड़ा गिफ्ट मिल ही गया। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सबसे बड़ा गिफ्ट, क्योंकि डब्बा ने तो अभी गिफ्ट्स की अनबॉक्सिंग की ही नहीं, तो मैं कौन से गिफ्ट की बात कर रही हूँ। सो दोस्तों, कंफ्यूज मत होइए, मैं आपको पूरी बात क्लियर करूंगी। बस एक रिक्वेस्ट कि पॉडकास्ट को एंड तक ज़रूर सुनना और स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि बहुत सारे मज़ेदार पॉइंट्स पे डिस्कशन होने वाला है और अगर आपसे वो छूट गया तो फिर आप चीज़ों को रिलेट नहीं कर पाओगे। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं कौन से महत्वपूर्ण और बड़े गिफ्ट की बात कर रही थी। सो, दोस्तों, आपको डब्बा की स्टोरी अगर आप इंस्टाग्राम में उसको फॉलो करते होंगे तो पता चल ही गई होगी कि डब्बा का जो व्लॉग है वो ट्रेंडिंग पे जा रहा है। जी हाँ, कल भी डब्बा का vlog I think number two या नंबर थ्री पे ट्रेंड कर रहा था और आज भी ट्रेंड कर रहा है।
इनफैक्ट
अब एक क्रिएटर के लिए इससे बड़ा गिफ्ट और क्या हो सकता है कि एनिवर्सरी का व्लॉग ट्रेंड कर रहा हो, और ये काफ़ी समय के बाद डब्बा के साथ हुआ है। मुझे इसी बात में थोड़ा सा पिटी फील होता था डब्बा के लिए कि डब्बा बेचारी चाहे कुछ भी हो लेकिन बाहर जाके कंटेंट ढूंढने की कोशिश करती ही है, और कंटेंट ढूंढते ढूंढते कभी कभी उनके व्लॉग चार चार पाँच पाँच दिन में भी आ जाते हैं। जो व्लॉग इनके पहले एवरी डे डेली व्लॉगिंग के नाम पे चैनल खुला था तो डेली आया करते थे, लेकिन अब कंटेंट की कमी की वजह से इनके जो व्लॉग हैं वो पाँच पाँच छः छः दिन में पूरा पूरा कंटेंट जमा करने के बाद ही आते हैं। तो भैया भाभी के बाद अब डब्बा का बहुत टाइम के बाद व्लॉग ट्रेंडिंग पे गया है और इसमें डब्बा की खुशी आप देख ही सकते हो, because डब्बा हर जगह स्टोरी पोस्ट कर रही है और अपना trending vlog का सेलिब्रेशन कर रही है। जी हाँ, और व्लॉग का थंबनेल है उनकी मम्मी ने जो उनको रिंग गिफ्ट करी थी, यानी कि रिंग की कीमत चाहे कुछ भी रही हो लेकिन डब्बा के लिए ये कीमत बहुत ज़्यादा हो गई because ये व्लॉग उनका ट्रेंड पे चला गया। अब देखो, हमेशा ना बायस चीज़ें होती हैं, बायस्ड ऐसे कि एनिवर्सरी हस्बैंड और वाइफ दोनों की होती है, लेकिन हमेशा जो गिफ्ट्स होते हैं, जो एक्सपेंसिव गिफ्ट होते हैं, या ये बोलिए जो थोड़ा ज़्यादा वाला लिफाफा होता है, वो हमेशा लड़की को ही क्यों मिलता है? ये तो सारे पतियों के साथ बहुत ही बड़ा अन्याय है कि मुंबई में भी बेचारे को एक छोटे से वॉलेट में टरका दिया गया फन्नी भैया को, और उसके बाद पापा ने भी एक छोटी सी वाटर बॉटल में टरका दिया।
वहीं पे डब्बा को मिल रहे हैं एक्सपेंसिव गोल्ड और बढ़िया बढ़िया फुल पैक्ड लिफाफे। तो ऐसी नाइंसाफी लड़के के साथ क्यों? हालांकि अगर डब्बा के हस्बैंड की बात की जाए तो वो बेचारा इनके शादी के सीन में या इनकी फैमिली में ऐसा लगता है कि वो बेचारा ब्राइड है और जो ग्रूम है वो डब्बा है। तो देखा जाए तो बेचारे ब्राइड यानी कि फनी भैया को ज़्यादा देना चाहिए ना, क्योंकि यहाँ पे लड़की मायके छोड़ के ससुराल नहीं गई है, यहाँ पे लड़का बेचारा अपना घर अपने दोस्त छोड़ के मुंबई आया है। इसीलिए अगर आप एनिवर्सरी में देख रहे होंगे कि डब्बा और फनी एक साथ बहुत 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 कम देखने को मिले और फनी ने ज़्यादातर टाइम स्पेंड किया अपने दोस्तों के साथ, इसीलिए फनी के चेहरे पे उस दिन से इतना ज़्यादा ग्लो था। वो ग्लो अपनी anniversary सेलिब्रेशन का नहीं, वो ग्लो था अपने टाउन में आने का, अपनी जगह पे आने का, अपने फ्रेंड से मिलने का, अपने रिश्तेदारों से मिलने का, अपने घर वालों से मिलने का। इसीलिए डब्बा को फुल इग्नोर किया हुआ था एनिवर्सरी में फनी ने, और फनी सिर्फ अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे थे अपने जिगरी यारों और जिगरी दोस्तों के साथ। डेफिनेटली यार मिस तो करते होंगे मुंबई में टू बी एच के के फ्लैट से ना कहीं बाहर आना ना जाना, सिर्फ डब्बा की बातें सुनते होंगे और डब्बा के इंस्ट्रक्शन फॉलो करते होंगे। इसीलिए फनी भैया अक्सर डब्बा को किसी ना किसी चीज़ के लिए टॉन्ट मार ही देते हैं, चाहे वो मजाक में मारे चाहे वो रियल में मारे, बट मार ही देते हैं। और हर जगह वो इस बात को ज़रूर हाईलाइट करते हैं कि मेरे से लड़ती रहो। इसका मतलब देखो फ्रेंड साफ समझ में आता है कि इतनी पोलाइट और इतनी सॉफ्ट बोलने वाली लड़की बहुत बड़ी लड़ाकू है। और ये लड़ाकू उनको हम नहीं बोल रहे क्योंकि हमने तो उनके साथ कोई टाइम स्पेंड किया ही नहीं है, ये लड़ाकू उनको उनके खुद के हस्बैंड बोल रहे हैं और एक बार नहीं कई दफ़ा बोल चुके हैं कि ये बहुत ज़्यादा लड़ाकू है। इनफैक्ट anniversary वाले दिन भी उन्होंने ये बात बोल दी कि ये बहुत ज़्यादा लड़ाकू है, लड़ाई करते रहना। तो फनी को देख के बहुत अच्छा लगा व्लॉग में कि वो जिस तरीके से इंजॉय कर रहे थे, बिल्कुल बेसुध और हर चीज़ से एक तरफ होके उन्हें लग रहा था कि पता नहीं आज के बाद ये रात अगले साल आएगी तो मैं अपने यारों दोस्तों के साथ ये रात गुजार लेता हूँ और मौज मस्ती खूब कर लेता हूँ। पूरे व्लॉग की जो शान थी ना अदर देन डब्बा, सिर्फ और सिर्फ इस बार फनी और फनी के फ्रेंड्स और वो जो सिंगर इन्होंने बुलाए हुए थे वो पूरे व्लॉग की जान वही थे। डब्बा को किसी ने I don't think so कोई भाव भी दिया होगा, व्लॉग देखने वालों की बात कर रही हूँ। और डब्बा की ड्रेस का तो खैर भाव मिला ही नहीं, लेकिन अगर व्लॉग पूरे व्लॉग की बात की जाए तो उसमें सिर्फ जो कंटेंट के नाम पे बढ़िया लगा देखने में वो तो एक तो सिंगर और एक फनी की इंजॉयमेंट अपने फ्रेंड्स के साथ। तो आप भी कमेंट सेक्शन में बताना कि आपने भी डेफिनेटली व्लॉग तो देखा ही होगा, उस पूरे व्लॉग के अंदर आपको कौन से पर्टिकुलर सीन थे जो अच्छे लगे, क्योंकि डब्बा ने काफ़ी ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट करने की कोशिश की और आपको दिख रहा होगा कि वो अकेले ही सबसे इंटरेक्ट कर रही थी। हालांकि बाद में उसने इस बात का बदला फनी से ज़रूर लिया होगा कि भैया anniversary तो हम सबकी थी, मैं ही सबको जा जा के पूछ रही थी तुम कहाँ गोल थे। तो भैया फनी भैया का हाल तो वही था कि पिंजरे से छूटा हुआ कबूतर बस सोचता है कि मैं जितनी उड़ान भर सकूं उतनी उड़ान भर लूं, पता नहीं दोबारा मुझे कब पिंजरे के अंदर जाना पड़े। तो मौका भी अच्छा था, वहां पे महफिल के बीच में डब्बा कुछ कह भी नहीं सकती थी, कुछ डांट भी नहीं सकती थी। तो फनी भैया ने सोचा चलो इस मौके का फायदा उठाया जाए और यारों दोस्तों के साथ समय बिताया जाए। बहुत अच्छा लगता है, यही पल होते हैं जो आगे चल के हमें याद आते हैं, because कहीं ना कहीं इस भागदौड़ वाली ज़िंदगी में हम अपने दोस्तों से, अपने रिलेटिव से इतनी दूर जाते जा रहे हैं सिर्फ पैसा कमाने की भागदौड़ में। और बोलते हैं ना कि घर में अगर अच्छी एंट्री हो जाए किसी की तो घर खुशियों से भर जाता है, सारे रिश्ते एज it is बने रहते हैं। लेकिन अगर एक रॉन्ग एंट्री घर के अंदर हो जाए तो आपके बने बनाए रिश्ते भी सब टूट जाते हैं, डिस्टेंस बन जाता है। और वही डिस्टेंस थोड़ा थोड़ा फनी की रिश्तों के बीच में भी बना हुआ आया है। Because अगर फनी का नेचर हम लोग देखें तो फनी लोगों के साथ बहुत घुलने मिलने वाले लोगों में से है, सब लोगों को साथ लेके जाने वाले में से है, क्योंकि वो जानता है कि सोशल होना आज की डेट में कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लोग पैसा बहुत कमा लेते हैं, लेकिन आजकल लोग लोगों को ही खोते जा रहे हैं। जितना मर्जी पैसा कमा लो, लेकिन अगर आपने इस पूरी ज़िंदगी में कुछ अच्छे इंसान नहीं कमाए तो आपका वो पैसा कमाने का कोई भी फ़ायदा नहीं है, क्योंकि उस पैसे के पीछे दुम हिलाते हुए तो बहुत लोग आपके पीछे जाएंगे, लेकिन आपकी मुसीबत में आपसे जुड़े हुए वो लोग ही काम आएंगे जो आपको दिल से प्यार करते हों। और फनी ने ये बॉन्ड बनाया है। और बोलते हैं ना, छोटे शहरों की गलियां बहुत छोटी होती हैं, लोग बहुत छोटे होते हैं, लेकिन उन लोगों के दिल ना बड़े बड़े बिल्डिंग में रहने वाले, बड़े बड़े बंगलों में रहने वाले लोगों से भी कई ज़्यादा बड़े होते हैं। और यही हमारे हिंदुस्तान की पहचान है कि हमारे हिंदुस्तान के गांव कस्बे वाले लोगों के दिल इतने बड़े होते हैं कि उनके बड़े बड़े दिलों की तुलना किसी भी बड़े बंगलों वाले से रईस इंसान के दिल से किया ही नहीं जा सकता। और वही हाल है मौधा के लोगों का, क्योंकि वो हमें व्लॉग में अक्सर देखने को मिलता है कि किस तरीके से बिना किसी स्वार्थ के वो लोग आते हैं, करते हैं और उसके बाद चले भी जाते हैं। और वहीं पर अगर बात करें डब्बा की, डब्बा करती भी है, दिखाती भी है और उससे कमाती भी है। तो दोनों ही चीज़ों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। यही भागदौड़ की ज़िंदगी की असलियत यही है। तो आप लोग बताना आपको वीडियो कैसा लगा एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। तो यहीं पे एंड करती हूँ ये पॉडकास्ट। शाम को एक फेस वीडियो के साथ तड़कता भड़कता रिएक्शन लेके फिर से आऊंगी। Thanks for watching EarthMom dehradun.